क्वेश्चन ये है कि एक ट्रक 384 किलोमीटर का डिस्टेंस किसी स्पीड के ऊपर कवर करता है। आप यूँ कहिए कि 384 is a equal to V one multiplied by T one. कोई स्पीड है और वो किसी टाइम के ऊपर वो कवर होता है और v1 और t1 का प्रोडक्ट जो है वो 384 बनता है because distance is equal to speed multiplied by time. If the speed is reduced by, अगर वो स्लो चलेगा तो उसे दो घंटे ज़्यादा लगेंगे to cover the same distance. मतलब है कि पहली दफ़ा ये जो जर्नी हुई 384 की वो V1 T1 पे हुई, दूसरी दफ़ा जब जर्नी हुई तो वो ही V2 और T2 के ऊपर, और ये जो V1 और V2 का डिफरेंस है ये 16 दिया हुआ है, और इधर T1 और T2 का जो डिफरेंस है वो 2 आवर्स आपको दिया हुआ है। तो अब वैसे तो लगे रहो, पर इसको वैसे समझा जाए तो हमें ऐसे दो नंबर ढूँढने हैं जिनका प्रोडक्ट 384 हो, और ऐसे दो नंबर ढूँढने हैं जिनका डिफरेंस, जिनका प्रोडक्ट 384 हो, और ये इनका आपस का डिफरेंस 16 होना चाहिए, इनका आपस का डिफरेंस 2 होना चाहिए। इसमें आप अगर 384 के थोड़े बहुत फैक्टर्स बनाएँगे ना तो आपको ये पता चल जाएगा कि पहला 64 मान लिया जाए तो दूसरा आप उसको मान सकते हैं 6, चौंसठ और 6 का गुना 384। इसी तरह V2 को हम अगर थोड़ा और अंदाज़ा लगाएँ इनके फैक्टर वगैरह करके, 48 गुना 8 बन जाता है। अब 64 और 48 का डिफरेंस बिल्कुल 16 है और इधर 6 और 8 का डिफरेंस बिल्कुल 2 है। इसका मतलब है ये शर्तिया बात है कि ये जो फर्स्ट है V1 64 होगा। ये सबसे आसान तरीका जो मुझे मिला इस क्वेश्चन का वो यही है। बाकी इसका मैथमेटिक्स लगा लीजिए, सब कुछ हो जाता है, but this is the most trick, इसमें ट्रिक यही है। अब असल में आंसर क्या है, 75% of the original speed. Original speed चौंसठ चौंसठ निकली तो चौंसठ का पचहत्तर परसेंट थ्री बाय फोर कर लीजिए, ये 48 आ जाएगा। 48 kilometres per hour is the answer. तो इस तरह से है। सो, एक नंबर है उसको दो दो तरह से मल्टीप्लाई करके निकाला गया है। ये ऐसे क्वेश्चन और भी बन जाते हैं। अगर आप ये मेरा पेज देखोगे ब्लॉग पे, उसमें मैंने दो और डाल रखे हैं सेम टाइप के। Thank you.